हेलो दोस्तों, नमस्कार। Sarkari Notification में आप सभी का स्वागत है। उत्तराखंड ने विज्ञापन जारी कर दिया है। उत्तराखंड एसएससी से विज्ञापन आ चुका है। 121 पदों पर रिक्त जो हैं उन्हें सीधी भर्ती का विज्ञापन आया हुआ है। कनिष्ठ अभियंता सिविल की यह पोस्ट होगी, जिस junior engineer की यह पोस्ट है। यह विज्ञापन पहले भी आ चुका है, जिसे अब दोबारा से जारी किया गया है। पहले इसमें 100 पद थे, लेकिन अब 121 पद हैं। जिन जिन विद्यार्थियों ने इस फॉर्म को अप्लाई पहले कर दिया था, उन्हें दोबारा से फॉर्म को फिल करना है और दोबारा से फीस को जमा करना पड़ेगा। तो आइए देख लेते हैं इसके डेट क्या है, कब से यह फॉर्म भरे जा रहे हैं। हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं, जहां से फॉर्म को फिल करना है। तो आइए देखते हैं। जैसे ही हम नीचे आएंगे, यहां पर विज्ञापन संख्या 24 UKSSSC 2020 दिया गया है। इसमें junior engineer की पोस्ट यहाँ पर है। यह डेट स्टार्ट हो चुकी है ग्यारह छः दो हज़ार बीस से इस फॉर्म को भरा जा रहा है और उनतीस छः दो हज़ार बीस तक इस फॉर्म को भरा जाएगा। 121 पद इसमें दिखाया गया है और इसमें और भी पोस्ट हैं, विज्ञापन पोस्ट किए गए हैं, जिन्हें आप इसकी मेन वेबसाइट पर आकर देख सकते हैं और अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं इस विज्ञापन के बारे में, इसका नोटिफिकेशन में क्या जारी हुआ है। इस वैकेंसी के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिया गया है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, उत्तराखंड पेयजल संसाधन विकास एवं निर्माण निगम में समूह ग के अंतर्गत कनिष्ठ अभियंता सिविल के रिक्त 121 पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन करने के लिए इसकी वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। जिन अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में विज्ञापन संख्या 18 UKSSSC 2019 दिनांक 9/7/2019 द्वारा विज्ञप्ति कनिष्ठ अभियंता सिविल के 100 पदों हेतु आवेदन किया था, उन्हें इन पदों हेतु नए सिरे से ऑनलाइन आवेदन पत्र भरना होगा और नए सिरे से परीक्षा शुल्क भी जमा करना होगा।
और इस फॉर्म को भरने से पूर्व OTR को भरना अनिवार्य है, जिसमें अभ्यर्थी अपनी पूरी डिटेल देता है और फॉर्म भरते समय वह ऑटोमेटिक फील हो जाता है, इसलिए OTR को भरना अनिवार्य है। आप पहले OTR को भरें और उसमें जो यदि कोई त्रुटि होती है तो वहाँ पर एडिट के विकल्प पर जाकर आप उस फॉर्म की त्रुटियों को दूर कर सकते हैं। यदि त्रुटि हुई है तो उसे ज़रूर दूर करें, क्योंकि यदि आप फॉर्म भरते हैं तो आपकी यही त्रुटि फॉर्म में भी फील हो जाएगी। यहाँ पर यह दिया गया है कि आपके कितने पोस्ट किस विभाग के लिए है और किस श्रेणी के लिए दिया गया है। आप इसके नोटिफिकेशन में यह देख सकते हैं और आप इसमें यह देखें कि आपकी फीस शुल्क क्या है। इस नोटिफिकेशन के पेज नंबर आठ पर नोट दिया गया है कि आपको किस कैटेगरी के लिए कितनी फीस जमा करनी होगी। तो आप इस नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से पढ़ लें और OTR को ज़रूर भरें, वन टाइम रजिस्ट्रेशन ज़रूर करें ताकि आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत ना हो। और यदि आपको कोई दिक्कत होती है तो इस नोटिफिकेशन में हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है जिस पर आप कॉल करके बात कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इस वेबसाइट की लिंक दे दूंगा जहां से आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो नमस्कार दोस्तों, मैं मिलता हूं अगले नोटिफिकेशन के साथ। जय हिंद।